नमस्कार, आप देख रहे हैं the HFF अड्डा और मैं हूं विवेक तिवारी। खबर Yuvraj Singh को लेकर। Yuvraj Singh पर एक एफआईआर दर्ज की गई है। एफआईआर के पीछे की वजह है उनका वो बयान जो उन्होंने एक इंस्टाग्राम चैट के दौरान दिया था। क्या है पूरा मामला बताते हैं आपको। दरअसल भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व क्रिकेटर Yuvraj Singh के खिलाफ हरियाणा पुलिस ने एक एफआईआर दर्ज की है, जो हिसार के हांसी थाने में एससी एसटी एक्ट के तहत दर्ज की गई है। युवराज पर आरोप है कि उन्होंने साल 2020 में दलित समाज को लेकर अभद्र टिप्पणी की थी और ये सब उन्होंने इंस्टाग्राम पर एक लाइव चैट के दौरान किया था। इस लाइव चैट के दौरान Yuvraj Singh ने भारतीय क्रिकेट के स्पिनर युजवेंद्र चहल के खिलाफ जाति सूचक शब्द का इस्तेमाल किया था और इसके बाद युवराज को सोशल मीडिया पर नाराजगी का सामना भी करना पड़ा था। लोगों की नाराजगी का अंदाजा इससे लगाया जा सकता है कि तब ट्विटर पर Yuvraj Singh माफी मांगो टॉप ट्रेंड में रहा था। अब जानिए कि इस चैट में ऐसा क्या था जो युवराज पर भारी पड़ रहा है। कोरोना महामारी के दौरान रोहित के साथ लाइव चैट के दौरान युवराज ने कहा था, कुलदीप भी ऑनलाइन आ गया है। रोहित शर्मा ने कहा, कुलदीप ऑनलाइन है, ये सब ऑनलाइन है, ये सब ऐसे ही बैठे हुए हैं। इतने में Yuvraj Singh बोलते हुए जाति सूचक शब्द भंगी का इस्तेमाल किया था। हालांकि उन्होंने ये मजाकिया लहजे में ही कहा था। इस पर रोहित शर्मा ने कहा, यूजी को देखा क्या, वीडियो डाला है अपनी फैमिली के साथ। मैंने उसको बोला कि अपने बाप को नचा रहा है तू, पागल तो नहीं है। युवराज के इसी कमेंट पर बवाल हुआ था। इसके बाद Yuvraj Singh ने ट्विटर पर माफी मांगी थी। उन्होंने ट्वीट कर कहा था, मैं ये बात साफ कर देना चाहता हूं कि मैं किसी भी तरीके से भेदभाव में विश्वास नहीं रखता हूं, चाहे वह भेदभाव जाति के आधार पर हो, रंग के आधार पर हो या फिर लिंग के आधार पर या मजहब के आधार पर। मैं अपना जीवन लोगों की भलाई के लिए जीता आया हूं और आगे भी जीता रहूंगा। मैं हर एक इंसान के आत्मसम्मान की अहमियत को समझता हूं और बिना किसी अपवाद के इस बात का सम्मान भी करता हूं। हालांकि इस चैट की भाषा के पीछे मंशा दोस्ती वाली थी, अपनेपन वाली थी, लेकिन अब इसे लेकर के एफआईआर फाइल कर दी गई है, जो कि वकील और दलित ह्यूमन राइट्स के संयोजक रजत कलसन की ओर से की गई है। आमतौर पर इस तरह की एफआईआर पब्लिसिटी के लिए की जाती है। खैर, युवराज के केस में आठ महीने पहले ही शिकायत की गई थी, लेकिन पुलिस ने अब एफआईआर दर्ज की है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पुलिस की ओर से लंबे समय से कोई कार्रवाई नहीं की गई और इसके बाद ही कलसन ने अदालत का रुख किया और कोर्ट के आदेश के बाद हरियाणा पुलिस ने Yuvraj Singh के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। अब बड़ा सवाल यह है कि क्या वाकई में युवराज ने जो कुछ कहा उससे एफआईआर तक ले जाने की जरूरत थी?
क्या Yuvraj Singh को इस तरह की भाषा से बचना चाहिए था? क्योंकि Yuvraj Singh एक सेलिब्रिटी हैं और बतौर सेलिब्रिटी आप ऐसी बातें अगर करते हैं तो इसका पब्लिक डोमेन पर भी अच्छा खासा असर देखा जाता है। लाखों लोग उन्हें फॉलो करते हैं और कई तो इनसे प्रेरणा लेकर अपने जीवन में भी उतार लेते हैं। ऐसे में उन्हें ऐसे कमेंट करने से पहले सोचना चाहिए। लेकिन अगर Yuvraj Singh के मुंह से ऐसी बात निकल भी गई तो क्या इस पर इतना बखेड़ा करना जरूरी था कि इसे एफआईआर तक ले जाया जाए? अब आपको क्या लगता है कि इस मामले पर खुद युजवेंद्र चहल सामने आएंगे और सफाई देंगे? अपनी राय हमें जरूर लिखें। वीडियो को यहां तक देखने के लिए धन्यवाद।